हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope ठीक होंगे। Home made style by Ruchi Asija में मैं रुचि आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ बनाने जा रही हूँ टमाटर की कढ़ी, जो कि बहुत ही यूनिक लगती है। अगर कुछ भी ना हो और आपका कढ़ी का दिल हो तो आप ये टमाटर डाल के ज़रूर बना सकते हैं। इसे मैंने आलू और प्याज का भी इस्तेमाल किया है। तो चलिएगा व्यूअर्स, देखेंगे कैसे बनते हैं ये आज टमाटर की कढ़ी। तो चलिए मेरे साथ। अगर आपको व्यूअर्स ये देखने में और खाने में बहुत अच्छी लगे जब आप बनाएंगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर तो ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो उसके साथ एक बेल आइकन आएगा तो उसको भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस आप तक पहुंचते रहे और मैं आपको ऐसी यूनिक डिशेस बताती रहूं। तो चलिए व्यूअर्स, फटाफट से बनाते हैं टमाटर की कढ़ी।
तो चलिए व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टमाटर की कढ़ी। तो देखिएगा ये मेरे स्टाइल में मैं कैसे बनाती हूँ टमाटर की कढ़ी। तो ये मैंने एक लीटर lassi ले लिया, जो छाछ होती है या buttermilk. उसके साथ ही मुझे तीन ये आलू चाहिए, तीन प्याज चाहिए और तीन बड़े टमाटर चाहिए और हरा धनिया, ये चार tablespoon besan, ये दो tablespoon मुझे refined oil चाहिए और साथ में जीरा, लाल मिर्च, सूखा धनिया, haldi, नमक, garam masala और ये मेरे पास ajwain है, तो ये मैं ajwain लूँगी। और मुझे आधा लीटर पानी चाहिए या वाटर चाहिए, जो मैं एक लीटर इस lassi में मिक्स करूँगी। ये मैंने पानी इसमें मिक्स कर दिया और then मैं इसके बाद इसके बाद मैं गैस को ऑन कर लूँगी। अब मैंने गैस ऑन कर लिया है और मेरी कढ़ाई गर्म हो चुकी है, तो मैं इसमें शुरू करूँगी। सबसे पहले मैं इस lassi में besan ऐड करूँगी। ये चार tablespoon besan है और इसको मैं मिक्स कर लूँगी अच्छे से ताकि इसमें लम्स ना हो। अब ये मेरी lassi में या छाछ में मेरी besan घुल चुका है। इस छाछ को मैंने छाना था क्योंकि ये घर की छाछ है। अगर आप मार्केट से छाछ ले रहे हैं तो उसको छानने की ज़रूरत नहीं है आपको, वो ऑलरेडी छनी हुई होती है। तो मैं साथ में ये आलू, प्याज और टमाटर को काट लूँगी। आलू को मैं स्लाइसेस में काटूँगी और प्याज को लंबा स्लाइस करूँगी और टमाटर को भी लंबा स्लाइस करूँगी। तो व्यूअर्स देखिए मैंने कैसे काट लिए हैं। ये मैंने आलू स्लाइस कर लिए हैं और ये मैंने प्याज स्लाइस करनी है पतले, और ये रेड टोमेटो मैंने तीन स्लाइस कर लिए हैं। तो चलिए फटाफट से मैं कढ़ाई में refined oil डालूँगी। ये refined oil डाल दिया मैंने, टू tablespoon डाला है। इसके साथ ऑयल गर्म होते ही मैं एक teaspoon ज़ीरा डालूँगी और एक teaspoon ajwain, और इसमें एक teaspoon जीरा भुनने के बाद ajwain, एंड then मैं इसमें प्याज डाल दूँगी। आप व्यूअर्स इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। प्याज डालने के बाद मैं इसको चला लूँगी और प्याज को फ्राई कर लिया है पाँच मिनट के लिए। प्याज फ्राई के साथ ही पाँच मिनट अब हो चुके हैं। थोड़ा प्याज का कलर चेंज हो गया तो मैं इसके साथ ही आलू को भी डाल दूँगी, आलू के स्लाइसेस, और मैं इसको चला लूँगी। अब मुझे इन दोनों को फ्राई करना है और अब मैं इसको थोड़ा पानी डाल के इसको ढक दूँगी और पकाऊंगी। देखिए व्यूअर्स, इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है कढ़ी। बस इसको मैंने चला लिया और अब मैं इसको ढक दूंगी एक प्लेट से, ताकि हमारे आलू प्याज थोड़ा फ्राई हो जाए और गल भी जाए। तो चलिए व्यूअर्स, हमारी कढ़ी के लिए आलू और प्याज फ्राई हो चुके हैं। देखिए अच्छे से लाल हो चुके हैं प्याज भी। और मैंने टमाटर अभी भी नहीं डालने हैं हमने, सबसे पहले तो हमने कढ़ी को पकाना है। तो मैं ये lassi और जो दही का मिक्सचर था छाछ का, वो इसमें डाल दूंगी और साथ में मैं कुछ मसाले डालूंगी। इसमें ओनली एक teaspoon मैं हल्दी डालूंगी, बस अभी और कुछ भी नहीं डालना है। तो चलिए इसको पकने देते हैं। देखिए तो चलिए व्यूअर्स, ये हमारी कढ़ी आप देख पा रहे होंगे, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये पाँच सात मिनट इसको हो गए हैं पकते पकते। पाँच से सात मिनट बाद हम इसमें हमारे टमाटर कटे हुए ऐड कर देंगे।
और then हम इसके साथ ही इसको मिक्स कर लेंगे। हमने टमाटर को ज़्यादा नहीं गलाना, इसीलिए मैंने इस टमाटर को बाद में ऐड किया है। तो देखिएगा ये कैसे बनती है हमारी कढ़ी। अब हम इस कढ़ी को मिक्स करते रहेंगे और चलाते रहेंगे और एक सौ आठ उबाल आने देंगे इस कढ़ी को, ताकि हमारी कढ़ी एकदम स्मूथ बन सके। बीच बीच में से इसको हम चलाते रहेंगे ताकि कढ़ी में उफान ना आए। अगर आपको डर रहता है कि भाई कढ़ी मेरी उबल जाती है तो एक गिलास पानी का साथ ज़रूर भर के रखिए। जैसे ही थोड़ा उबलने लगे, अगर मान लो बाहर आने लगे तो उसमें उसी टाइम आप थोड़ा पानी ऐड कर दीजिए तो कढ़ी बैठ जाएगी। ये देखिए व्यूअर्स, हमारी कढ़ी उबल रही है। अगर आपको ऐसा लगे व्यूअर्स कि थोड़ी गाढ़ी हो गई है और अभी तक उबली नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया था एक सौ आठ उबाल का, तो आप थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम और पानी ऐड नहीं कर सकते। तो चलिए देखिए ये हमारी कढ़ी उबल गई है। बस और पाँच सात मिनट में हमारी कढ़ी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इसको आप चावल के साथ, रोटी के साथ या पुलाव के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। देखिए व्यूअर्स, ये पाँच से और दस मिनट में बिल्कुल हमारी कढ़ी रेडी है। और इसमें देखिए हमारे टमाटर दिख रहे हैं, तो ये दिखने चाहिए क्योंकि ये टमाटर की कढ़ी है। तो अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। सबसे पहले तो मैं सॉल्ट ऐड करूँगी। ये मैंने एक टीस्पून, ये दूसरा और ये तीन टीस्पून मैं सॉल्ट ऐड करूँगी। इसमें मैंने लाल मिर्च ऐड नहीं की, तो मैं half teaspoon red chilli, one teaspoon coriander powder और then last में मैं इसमें garam masala एक टीस्पून ऐड करके इसको मिक्स कर लूँगी। Then मैं गैस को थोड़ा तेज़ करके और इसको बंद कर लूँगी। इसको चलाने के बाद देखिए हमने इस कंसिस्टेंसी में इसको छोड़ना है, थोड़ी लिक्विड ही, ताकि ये चावल और रोटी के साथ आसानी से खाया जाए और बाद में भी ये थोड़ी सी गाढ़ी होती है। अब मैं इसमें व्यूअर्स थोड़ा सा हरा धनिया मैं ऐड कर लेती हूँ।
देखिए मैंने हरा धनिया ऐड करके इसको मिक्स कर लिया है और गैस मैंने बंद कर लिया है। अब मैं इसको सर्व करूँगी, सिर्फ सर्व करना ही बाकी रह गया है। तो चलिए व्यूअर्स, मैंने कढ़ी को डेकोरेट कर लिया मैं इस बाउल में, और ऊपर से एक फ्लावर बनाया है टोमेटो का, और ग्रीन चिली के साथ मैंने इसको गार्निश करके ऊपर से थोड़ा गरम मसाला स्प्रेड ऑन किया है। तो कैसे लगी है व्यूअर्स मेरी कढ़ी? अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और शेयर करने के बाद व्यूअर्स अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका धन्यवाद। देखिए व्यूअर्स, अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है और बेल बटन नहीं दबाया है तो आपको मेरे आने वाले वीडियोस नहीं मिलेंगे, और अगर नहीं मिलेंगे तो मैं आपको कैसे बताऊंगी नई रेसिपीज़। तो प्लीज़ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। धन्यवाद व्यूवर्स।